बॉलीवुड इंडस्ट्री की एवरग्रीन एक्ट्रेस rekha, जिन्होंने अपनी फिल्मों से तो खूब ज्यादा चर्चा बटोरी ही, लेकिन उससे ज्यादा चर्चा उन्होंने बटोरी है अपने अफेयर्स को लेकर, अपनी शादीशुदा जिंदगी को लेकर या फिर अपने नाजायज रिश्ते को लेकर। rekha की खूबसूरती एवरग्रीन है। rekha आज भी वैसी ही लगती है जैसे 80 के दशक में लगती थी। ऐसा लगता है rekha को देखने के बाद कि मानो ये वक्त और ये खूबसूरती वहीं थम सी गई हो। rekha जहां पर सब कुछ बदल गया है, लेकिन rekha की खूबसूरती आज भी वहीं पर है। rekha इतनी ज्यादा खूबसूरत है कि आज भी लोग rekha की खूबसूरती के टिप्स जानना चाहते हैं। लेकिन आज हम rekha की खूबसूरती के टिप्स आपके साथ शेयर नहीं करेंगे, बल्कि rekha के उस नाजायज रिश्ते का खुलासा आपके सामने करेंगे जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। जी हाँ, क्या है rekha के इस नाजायज रिश्ते का सच? शादी के बाद किसके साथ नाजायज रिश्ता था? अमिताभ बच्चन के साथ तो अफेयर था, लेकिन अब और कौन शख्स था जिसके साथ rekha थी लिव इन रिलेशनशिप में? देखिए रिपोर्ट।
औरत के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहती है rekha. जी हाँ, आपको बताते चले कि rekha अपनी पर्सनल असिस्टेंट farzana के साथ लिव इन में रहती है। आपको बताते चले कि सदाबहार एक्ट्रेस rekha अपनी खूबसूरती और दमदार एक्टिंग के लिए जानी जाती है। साथ ही एक्ट्रेस की निजी जिंदगी भी अक्सर सुर्खियों में बनी रहती है। ऐसे में rekha से जुड़े कई राज आए जिनसे पर्दा हटा, इसलिए उन्हें लेकर एक ऐसी खबर सामने आई जिसने फिर से चर्चा डाल दी। एक बार फिर से एक्ट्रेस rekha की निजी जिंदगी चर्चा में है। rekha की बायोग्राफी लिखने वाले लेखक यासीर उस्मान की किताब में दावा किया गया कि उनका अपनी सेक्रेटरी के साथ लिव इन रिलेशनशिप था। इस बायोग्राफी में लेखक ने दावा किया है कि सिर्फ उनकी secretaryfarzana को ही rekha के बेडरूम में जाने की इजाजत थी। जी हाँ, आपको बता दें, यही नहीं, दावा तो ये भी किया गया है कि वो rekha की जिंदगी पूरी तरह से कंट्रोल करती है। किताब के मुताबिक farzana को लेकर पूरी इंडस्ट्री को पता है कि rekha उनके बगैर एक कदम भी नहीं उठाती। आपको बताते चले, farzana rekha के साथ हर जगह जाती है, वो साए की तरह हर वक्त उनके साथ रहती है। किताब के मुताबिक farzana के साथ rekha का रिश्ता ही उनके पति मुकेश अग्रवाल के निधन की वजह बना था। Next9life की रिपोर्ट।
तो देखा आपने किस तरह से rekha के नाजायज रिश्ते का खुलासा हमने इस खास रिपोर्ट में किया। कैसी लगी आप सबको जरूर बताएं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में। आज के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, शुक्रिया।